Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई हमने 15 इंच ली है और इसकी चौड़ाई 9 इंच है। बीच में से हम बकरम को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। अब लंबाई नाप लेंगे। लंबाई हमने साढ़े छः इंच ली है। स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हम ऐसे लाइन अप कर देंगे। यहाँ कोने की साइड में तिरछी में एक इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे और इसे हल्का सा गोल शेप देते हुए लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में एक एक इंच की चौड़ाई नापकर ऐसे टिक लगाएँगे और इस टिक को लाइन अप कर लेंगे। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम बकरम को ऐसे घुमाएँगे। जितना हमारा स्केल का चौड़ाई है, उतना चौड़ाई नापकर यहाँ पर लाइन अप कर लेंगे। एक इंच की दूरी पे हम ऐसे टिक लगाएँगे और एक बराबर में लाइन अप कर लेंगे। अब हम नीचे की साइड से एक इंच की लंबाई पे ऐसे टिक लगा लेंगे। ये देखिए, टिक लगाकर लाइन अप कर लेना है। अब हम इस डिज़ाइन की कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम इस लाइन की कटिंग कर लेंगे। अब हमें ये वाली लाइन की कटिंग कर लेनी है। यहाँ से हमें सीधी कट करना है ऐसे। फिर जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हम डिज़ाइन की यहाँ से कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। डिज़ाइन को हमने इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका लिया है। कपड़े की कोने की साइड में हल्का सा हम कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कपड़े को फोल्ड करते हुए हमने डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। आगे की साइड से हमारे डिज़ाइन में प्रॉपर फिनिशिंग आई है। अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है जिसकी चौड़ाई दो इंच है। बीच में से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें कपड़े में छोटे-छोटे चूनट बनाने हैं। ये देखिए, ऐसे हम छोटे-छोटे चूनट बना लेंगे कपड़े में।
कपड़े में चुनट बनाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें चुनट को गले की डिज़ाइन में ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, यहाँ पर हम चुनट को ऐसे ज्वाइंट करेंगे। डिज़ाइन के अंदर की तरफ हम चुनट को ऐसे लगाएंगे और जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद बिल्कुल इसी तरीके से डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी हमें ऐसी चुनट की डिज़ाइन तैयार कर लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम सूट का कपड़ा लेंगे। सूट के कपड़े में गले की डिज़ाइन को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है और इसके बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हमें यहाँ से सिलाई चलानी है। सिलाई चलाते समय डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते रहें, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी और आपका डिज़ाइन इजीली तैयार होगा। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। तो ये देखिए, सिलाई के हल्के से बगल में एक्स्ट्रा कपड़े को हम ऐसे कट कर लेंगे। डिज़ाइन को प्रॉपर शेप में फोल्ड करने के लिए यहाँ कोने की साइड में हल्का सा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो ये देखिए, फिंगर की मदद से हम डिज़ाइन को प्रॉपर शेप में ऐसे सीधा कर लेंगे। डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें डिज़ाइन को इस्त्री कर लेना है। डिज़ाइन को इस्त्री करने के बाद जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में हम डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाने के बाद हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ ढेर सारा कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों ढाई इंच है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर लगाना है और किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है।
तो ये देखिए फ्रेंड, इस डिज़ाइन की हमने एक लंबी सी लाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हम किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे एक बराबर में। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। लंबाई साढ़े पंद्रह इंच है और इसकी चौड़ाई तीन इंच है। कपड़े के ऊपर हमें डिज़ाइन को उल्टा करके ऐसे लगाना है और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन को फोल्ड करके ऐसे सीधा करना है और ऊपर की साइड से सिलाई चला देनी है। ये देखिए, सिलाई चलाते समय फिंगर की मदद से सारे डिज़ाइन को आपको अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाते रहना है, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद डिज़ाइन को हम बीच में से फोल्ड करेंगे और इसे दो भागों में कट कर लेंगे। डिज़ाइन को दो भागों में कट करने के बाद दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करने के लिए हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। लंबाई साढ़े सात इंच है और चौड़ाई तीन इंच है। कपड़े के पीछे हमने इस्त्री की सहायता से बकरम को चिपकाया है। अब हम कपड़े के ऊपर डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हम धागे को कट करेंगे और डिज़ाइन को दूसरे साइड में भी हम ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे। दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें एक पतला सा कपड़ा डिज़ाइन में ऐसे ज्वाइंट करना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें कपड़े को सीधा करके ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। ये देखिए, डिज़ाइन को उल्टा करके एक्स्ट्रा कपड़े को हमें कट कर लेना है। अब हम इस डिज़ाइन को गले की डिज़ाइन में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, गले की डिज़ाइन में इस डिज़ाइन को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है।
दोनों डिज़ाइन को अच्छे से परफेक्ट शेप में आपको बैठा लेना है। डिज़ाइन की सिलाई की स्टार्टिंग हम यहाँ से करेंगे। सिलाई चलाते समय फ्रेंड, ये जो हमारा अंदर वाला ये डिज़ाइन है, फिंगर की मदद से ऐसे उठाना है और इसके ऊपर सिलाई चलाना है। इस तरीके से आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने दोनों डिज़ाइन को अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। अब हमें इस डिज़ाइन में मार्केट वाले बटन को लगाना है। तो मार्केट जैसा बटन घर पे बनाने के लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक कर देंगे। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे और सुई धागा की मदद से हमें डिज़ाइन में इस तरीके से बटन लगाकर तैयार कर देना है। तो इसी के साथ फ्रेंड हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चला है। Thanks for watching.